हाय, ज़्यादातर इन्वेस्टर्स के साथ क्या होता है कि मार्केट जब वीक होती है तो उनके पोर्टफोलियो में बड़े लॉसेस देखने को मिल रहे होते हैं, लेकिन मार्केट जब अपरन में होती है तो उस रेशो में उनका पोर्टफोलियो ग्रोथ नहीं दिखा रहा होता है। उसका रीज़न मैं अगर बताऊं तो वो ये कि जिन भी कंपनीज़ को उन्होंने अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया होता है वो ऐसे टाइम में ऐड किया होता है जब वो बहुत हाइप में होती हैं या बहुत न्यूज़ में होती हैं। तो ऐसे में हम अक्सर वैल्यूएशन से कंप्रोमाइज़ कर जाते हैं एंड इसलिए हमारी सेलेक्ट की हुई कंपनीज सॉलिड कंपनीज होने के बावजूद भी अच्छे रिटर्न्स बनाकर नहीं देती हैं। बट इसका मतलब ये भी नहीं है कि हम कम प्राइस टू अर्निंग वाली कंपनीज को सेलेक्ट कर लें, वहाँ हम ग्रोथ के साथ कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं। तो इसलिए आज के वीडियो में हम जिन भी कंपनीज को शॉर्टलिस्ट किया है उनको कंसीडर करने के लिए जो सबसे फर्स्ट पॉइंट है वो ये है कि कंपनीज अपने सेक्टर की हाई ग्रोथ कंपनीज हो। सेकंड ये है कि ज़्यादातर कंपनीज ऐसी हो जिनको बाय करने के लिए मार्केट में ज़्यादा नॉइज भी ना हो। थर्ड, कंपनीज का प्राइस टू अर्निंग लो हो या फेयरली वैल्यूड हो। नेक्स्ट, वो कंपनीज ऐसी हो जो नियर टर्म में अच्छे रिटर्न्स बनाने के लिए रेडी हो एंड लॉन्ग टर्म के लिए परफेक्ट बिजनेसेस हो। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में डिस्कस की जाने वाली नाइन कंपनीज में से सिक्स कंपनीज ऐसी हैं जो मेरे पोर्टफोलियो का भी हिस्सा है। तो नमस्कार, कैपिटल एंड गेन्स में मैं सुशील देवल आपका स्वागत करता हूं। बट जब मैं ये सब कह रहा हूं it doesn't mean कि आप इन कंपनीज में जाके इन्वेस्ट करें, because I am not SEBI registered, so please consider the video only for educational purpose. Friends, video अगर अच्छा लगे तो मेरी मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक जरूर करें एंड चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, जब भी हम स्टॉक मार्केट में बाइंग डिसीजन बनाते हैं तो एक फैक्टर जो हमें हमेशा कंसीडर करना चाहिए वो ये कि मार्केट में कहीं कोई बड़ी गिरावट का रिस्क तो नहीं है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम निफ्टी की वैल्यूएशन देख लेते हैं। फ्रेंड्स, ये निफ्टी के प्राइस टू अर्निंग का लास्ट फाइव ईयर का डाटा है। यहाँ जो पिंक लाइन है निफ्टी का प्राइस टू अर्निंग दिखाती है। तो कोविड से पहले की पीरियड की बात करें तो निफ्टी जनरली 24 से 28 के पीई के बीच में ट्रेड हो रही थी एंड प्रेजेंटली जो निफ्टी का पीई है वो है 22.12। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि निफ्टी का जो प्राइस टू अर्निंग है ये फाइव ईयर के ऑलमोस्ट लो के अराउंड है, अगर हम कोविड वाला पीरियड छोड़ दें। वैल्यूएशन के टर्म्स में मार्केट में कोई बड़ी गिरावट एक्सपेक्टेड नहीं है। उसके बाद हम ये देख लेते हैं कि F I S and D I S क्या कर रहे हैं। फ्रेंड्स, ये जो लेफ्ट साइड में डाटा है ये एफ I S का एक्टिविटी डाटा है एंड राइट साइड वाला डी I S का एक्टिविटी डाटा है। अगर हम फरवरी के बाद का डाटा देखें तो बाइंग जो हुई है वो सेलिंग से हमेशा ज़्यादा हुई है। तो जैसे कि यहाँ फरवरी में हम देख सकते हैं बाइंग ज़्यादा हुई है, उसके बाद मई में अगर हम देखें तो बाइंग ज़्यादा हुई है, उसके बाद जुलाई में भी अगर हम देखें तो बाइंग ज़्यादा हुई है एंड सेलिंग कम हुई है। अब हम अगस्त का डाटा भी देख लेते हैं तो यहाँ कुछ सेलिंग तो ज़रूर हुई है लेकिन बाइंग उसके कंपैरिजन में ज़्यादा हुई है। जब निफ्टी का प्राइस टू अर्निंग बहुत ज़्यादा नहीं है, F I S and D I S भी हमें फियरफुल नहीं दिख रहे हैं, तो ऐसे सिनेरियो में हमें भी फियरफुल होने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए we need to stop worrying कि माइकल वरी क्या कर रहा है या दूसरा बड़ा ट्रेडर क्या कर रहा है। फर्स्ट कंपनी ईवी इंडस्ट्री से है एंड कंपनी का नाम पीएम इंडस्ट्री है।
क्या रीजन है कि हमने इस कंपनी को शॉर्टलिस्ट किया है? Company automotive lightning specially LED lights की one of the leading player है एंड ऑलमोस्ट सारे two wheeler electric vehicle manufacturers इनकी एलईडी लाइट्स का यूज करते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि हीरो एंड हार्ले ने कोलैबोरेट करके जो हार्ले एक्स फोर फोर्टी लॉन्च किया है, इसकी headlamp, tail lamp FM industry ने प्रोवाइड की है। उसके बाद कंपनी यामाहा के इंडियन एंड ग्लोबल मॉडल्स के लिए headlamp, tail lamp and rear view mirrors provide करती है। सुजुकी भी अपने काफी सारे मॉडल्स में इंक्लूडिंग हाई एंड बाइक्स के लिए इनके प्रोडक्ट्स यूज करता है। उसके बाद रॉयल इनफील्ड भी काफी सारे मॉडल्स में इनके headlamp, tail lamps, indicators and rear view mirrors use करता है। हार्ले डेविडसन अपने मोस्ट आइकॉनिक ग्लोबल मॉडल्स के लिए फीएम इंडस्ट्रीज के ये सारे प्रोडक्ट्स यूज करता है। उसके बाद पिएगियो एंड ओकिनावा भी इनके प्रोडक्ट्स को यूज करता है। टीवीएस भी इनका काफी बड़ा क्लाइंट है एंड नेक्स्ट होंडा भी इनका एक काफी बड़ा क्लाइंट है। इंडिया के साथ साथ वर्ल्ड के renowned and prestigious two wheeler manufacturers इनके क्लाइंट हैं। तो कंपनी के टोटल कस्टमर्स की लिस्ट आपके सामने है। Two wheeler electric vehicle OEMs में कंपनी के पास Ola, Revolt, Tork, Bounce, Hero Electric, Ampere जैसे क्लाइंट्स हैं। उसके बाद Harley Davidson, Piaggio, Honda, Yamaha and Suzuki अपने ग्लोबल मॉडल्स में इनके प्रोडक्ट्स का यूज करती हैं। डोमेस्टिक ओईएम्स में कंपनी के पास Honda, Volkswagen, Skoda, Daimler, Tata, Hyundai, Ashok Leyland, उसके बाद जेसीबी, ये सब इनके क्लाइंट्स हैं। And four wheeler global OEMs में कुबोटा एंड स्पेरेक्स इनके क्लाइंट्स हैं। प्रेजेंस इंडिया के साथ साथ इटली, हांगकांग एंड जापान में भी है। जापान एंड इटली में कंपनी की एक एक फुली ओन्ड सब्सिडरी है एंड उसके बाद हांगकांग में कंपनी का एक जॉइंट वेंचर कंपनी है। फ्रेंड्स, एलईडी लाइट्स का यूज ऑटोमोबाइल सेक्टर में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में होता है। कंपनी की एलईडी प्रोडक्ट से रेवेन्यू Q1 financial 23 में 32% थी एंड ये बढ़कर 39% हो गई है Q1 financial year 24 में। मैनेजमेंट फोकस कर रही है कि नेक्स्ट 3 टू 5 ईयर्स में एलईडी सेगमेंट से रेवेन्यू शेयर 50% करना है, क्योंकि ईवी के अडॉप्शन के कारण LED products segment massive grow होने वाली है। इसके साथ कंपनी के कुछ और प्रोडक्ट्स अभी डेवलपमेंट स्टेज में हैं, जिनका कंप्लीशन के बाद रेवेन्यू और भी बूस्ट कर सकती हैं। फाइनेंशियल ईयर 23 के एंड पर कंपनी की ऑर्डर बुक जो है वो बढ़कर 900 करोड़ की हो चुकी है। कंपनी की मार्केट कैप 2435 करोड़ है, मीन कंपनी एक स्मॉल कैप है। उसके बाद स्टॉक का पी 16.6 है एंड इंडस्ट्री पी 30 है। इंडस्ट्री पी के कंपैरिजन में कंपनी अंडर वैल्यूड है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 26.6% है एंड रिटर्न ऑन इक्विटी 19.9% है, दोनों ही अच्छी हैं। उसके बाद कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, क्विक रेशो 1.53 है, करंट रेशो 2.28 है एंड रिटर्न ऑन एसेट्स 13.3% है, जो कि अच्छे हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी कंपनी 13.5% के मेंटेन कर रही है, तो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अच्छे हैं। कैश फ्लो स्टेटमेंट को देखें तो कंपनी ऑपरेशन से लगातार अच्छे कैश जनरेट कर रही है। कोई भी स्मॉल कैप कंपनी अगर ऑपरेशन से अच्छे कैश जनरेट कर रही होती है तो आप मान के चल सकते हैं कि कंपनी काफी लंबा सर्वाइव करने वाली है। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो प्रमोटर्स के पास परसेंट होल्डिंग है, एफआईएस के पास 3.94% होल्डिंग है, डीआईएस के पास 0.81% होल्डिंग है एंड पब्लिक के पास 26.68% की होल्डिंग है। कंपनी का स्टॉक प्राइस 2000 का हाई लगाने के बाद प्रेजेंटली कंसोलिडेशन में है एंड 1850 पर ट्रेड हो रहा है। तो एजुकेशनल पर्पस के लिए मैं बताना चाहता हूं कि आप इस कंपनी की कुछ क्वांटिटीज ऐड कर सकते हैं एंड लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी काफ़ी हाई ग्रोथ है एंड जिस इंडस्ट्री से बिलोंग करती है वो फ्यूचर में मैसिव ग्रो कर सकती है। कंपनी का नाम आयोन एक्सचेंज है and company waste water treatment sector में ऑपरेट करती है। फ्रेंड्स, मेरी हमेशा यही कोशिश रहती है कि ऐसी इंडस्ट्री की कंपनीज को ज़रूर कवर किया जाए जिनके बारे में ज़्यादा बात नहीं हो रही हो, क्योंकि वहाँ वैल्यूएशन काफ़ी बेटर मिल जाती है एंड उसके कारण रिटर्न्स भी अच्छे मिल जाते हैं। कंपनी अपनी रेवेन्यू का 60% इंजीनियरिंग सेगमेंट से जनरेट करती है, जहां पर कंपनी काफ़ी सारी वाटर सोल्यूशंस प्रोवाइड करती है, जिसमें waste water treatment, sea water desalination, recycle and zero liquid discharge जैसी सोल्यूशंस आती हैं। उसके बाद केमिकल सेगमेंट से कंपनी 30% रेवेन्यू जनरेट करती है। यहाँ पर कंपनी कुछ resins and speciality chemicals produce करती है। उसके बाद कंपनी कुछ customised chemical treatment programmes run करती है for water, non water and speciality applications के लिए। कंपनी अपनी रेवेन्यू का 10% कंज्यूमर प्रोडक्ट से जनरेट करती है। यहाँ पर company hotel, spas, educational institutions, hospitals, laboratories, railway and defence जैसी एस्टेब्लिशमेंट्स को safe drinking water and clean environments जैसी सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है। फ्रेंड्स, ये कंपनी फ्यूचर में क्यों ग्रो करेगी, उसका फर्स्ट रीजन है गवर्नमेंट रेगुलेशंस। कोई भी प्लांट अपने इंडस्ट्रियल वेस्ट को बिना ट्रीट किए हुए डंप नहीं कर सकता। उसके बाद सिटी की म्यूनिसिपैलिटीज भी सीवेज वाटर ट्रीटमेंट के लिए इन कंपनीज की सपोर्ट ले रही है। इंडिया एक ऑलरेडी वाटर शॉर्टफॉल वाली कंट्री है एंड फ्यूचर में rain water harvesting and sea water desalination में ह्यूज स्कोप है। गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स जैसे कि Namami Gange, water supply and sanitation mission, Jal Jeevan mission भी ये कंपनी बिगेस्ट बेनिफिशरी है। फ्रेंड्स, कंपनी की ग्लोबल प्रेजेंस आपकी स्क्रीन पर है एंड कंपनी डोमेस्टिक मार्केट से 77% रेवेन्यू जनरेट करती है एंड एक्सपोर्ट से 23% रेवेन्यू जनरेट करती है। फ्रेंड्स, ये बड़े कॉर्पोरेट्स कंपनी के क्लाइंट्स हैं जो कंपनी से waste water treatment related solutions, drinking water projects and clean environments जैसी सॉल्यूशंस लेते हैं। फ्रेंड्स, कंपनी की मार्केट कैप 6,942 करोड़ है, मींस कंपनी एक स्मॉल कैप है। स्टॉक का पी 34.6 है एंड इंडस्ट्री पी 33.3 है। क्योंकि कंपनी एक हाई ग्रोथ कंपनी है इसलिए 34.6 का पी फेयर पी माना जाएगा। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 33.8% है, रिटर्न ऑन इक्विटी 26.2% है, कंपनी डेट फ्री है। उसके बाद क्विक रेशो अच्छी है, करंट रेशो भी अच्छी है एंड रिटर्न्स ऑन असेट्स भी अच्छे हैं। कैश फ्लो स्टेटमेंट में देखें तो कंपनी हमेशा ही ऑपरेशन से अच्छे कैश जनरेट करती आई है। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो प्रमोटर्स के पास 26.94% की होल्डिंग है, एफआईएस अपने स्टेक को बढ़ा रहे हैं एंड 2.44% पर पहुंच गए हैं। डीआईएस भी अपने स्टेक को लगातार बढ़ा रहे हैं एंड वो भी 11.66% पर पहुंच गए हैं।
अदर्स कैटेगरी में कुछ बड़े इंस्टीट्यूशंस एंड कुछ हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स हैं, इनके पास 16.18% की होल्डिंग है। पब्लिक के पास 42.78% की होल्डिंग है, जो कि सितंबर 20 में 49.55% हुआ करती थी। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि पब्लिक की होल्डिंग लगातार कम होती जा रही है एंड ये एक अच्छा साइन होता है। फ्रेंड्स, कंपनी के स्टॉक प्राइस में एक बड़ी रैली देखने को मिली है एंड कंपनी ने अप्रॉक्सीमेट 610 का हाई लगाने के बाद प्रेजेंटली 473 पर ट्रेड कर रही है। अपने हाई से 22% के अराउंड करेक्ट हो चुकी है। तो एजुकेशनल पर्पस के लिए मैं बताना चाहता हूं कि इस तरह की कंपनीज को भी हम जरूर कंसीडर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आयन एक्सचेंज इसलिए अच्छा ग्रोथ दिखा पा रही है because world wide environment को लेकर कंसर्न बढ़ रहे हैं। एंड अगली हमारी जो दो कंपनीज होंगी वो भी सिमिलर थीम पर बेस्ड होंगी, जो है एनवायरनमेंट को लेकर बढ़ते हुए concern. Next company paper industry से है। ये इंडस्ट्री पहले सिक्लिकल इंडस्ट्री के रूप में जानी जाती थी क्योंकि इसमें ग्रोथ हमें साइकिल्स में ही देखने को मिलती थी, लेकिन सिंगल यूज प्लास्टिक बैन होने के कारण इस इंडस्ट्री में ग्रोथ काफ़ी फास्ट पेस पर हो सकती है एंड सिक्लिकल वाला फैक्टर भी काफ़ी कम हो सकता है। सिंगल यूज प्लास्टिक बैन होने से food packaging, e commerce platforms द्वारा पार्सल डिलीवरी, ये सब सॉल्यूशंस भी पेपर इंडस्ट्री ही प्रोवाइड कर रही है। इसलिए पेपर इंडस्ट्री की companies paper based packaging solutions के लिए बड़ा कैपेक्स भी कर रही हैं। पेपर इंडस्ट्री को टोटल रेवेन्यू का 55% आज पेपर पैकेजिंग से मिल रहा है, इसलिए नेक्स्ट कंपनी हमने इसी इंडस्ट्री से सेलेक्ट की है। कंपनी जेके पेपर लिमिटेड है। कंपनी जेके ग्रुप से बिलोंग करती है, जो कि काफी फेमस ग्रुप है। कंपनी कॉपियर पेपर में मार्केट लीडर है and 30% of market share hold करती है। उसके बाद कोटेड पेपर में company one of the leading player है एंड 11% का मार्केट शेयर होल्ड करती है। एंड नेक्स्ट पैकेजिंग बोर्ड में company one of the leading player है एंड इसमें 20% ऑफ मार्केट शेयर होल्ड करती है। पेपर इंडस्ट्री में जो सबसे ज्यादा ग्रोथ आएगी वो आएगी पेपर बेस्ड पैकेजिंग से, क्योंकि यही सेगमेंट है जो इंडिया में फास्ट पेस पर ग्रो कर रहा है। Horizon Packs private limited and Securi Packs packaging limited में 85% स्टेक एक्वायर किया है एंड ये दोनों मिलकर इंडिया की लार्जेस्ट कोरुगेटेड पैकेजिंग मैन्युफैक्चरर है, जिनके पास कंट्री में 7 प्लांट्स हैं। कंपनी की मार्केट कैप 6283 करोड़ है, मींस कंपनी एक स्मॉल कैप है। स्टॉक का पी 4.96 है एंड इंडस्ट्री पी 18.6 है। इंडस्ट्री पी के कंपैरिजन में स्टॉक प्राइस काफी अंडर वैल्यूड है। Return on capital employed and return on equity दोनों ही अच्छे हैं। उसके बाद कंपनी की जो डेट टू इक्विटी है वो है 0.67, जो कि कंफर्टेबल जोन में मानी जाती है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी कंपनी काफी अच्छे मेंटेन कर रही है, that is 31.3%। Quick ratio, current ratio and return on asset सब बेटर हैं। फ्रेंड्स, कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करती है उसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। तो मैं एजुकेशनल पर्पस के लिए बताना चाहता हूं कि इस कंसोलिडेशन में आप कुछ क्वांटिटीज अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। एंड लास्ट टाइम जब हमने कंपनी पर डिस्कशन किया था वहां से ऑलरेडी 15% के अराउंड रिटर्न्स बनाकर दे चुकी है। Next company West Coast Paper Mills Limited है। कंपनी की प्रेजेंस इस इंडस्ट्री में 1955 से है एंड प्रेजेंटली कंपनी 22 प्लस कंट्रीज में ऑपरेट कर रही है। कंपनी के प्रोडक्ट सेगमेंट की बात करें तो उसमें स्टेशनरी आता है, प्रिंटिंग एंड राइटिंग है, उसके बाद security and high grade value paper है, एमजी वैरायटीज हैं and cup stock and coated duplex boards हैं। कंपनी ने स्ट्रॉन्ग बैकवर्ड इंटीग्रेशन भी किया हुआ है। बैकवर्ड इंटीग्रेशन का मतलब है रिक्वायर्ड की मटेरियल को इन हाउस डेवलप करना। कंपनी फ्यूचर में क्यों ग्रो करेगी एक बार वो देख लेते हैं। कंपनी ने आंध्रा पेपर लिमिटेड का एक्विजिशन किया है, जिसकी installed capacity two lakh forty thousand metric ton per annum है। लास्ट फाइनेंशियल ईयर में कंपनी ने 2098 करोड़ के रेवेन्यू जनरेट किए हैं। विटा जनरेट किया है 787 करोड़ का। ये सारी आंध्रा पेपर लिमिटेड की बात हो रही है। एंड प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो जनरेट किया है वो किया है 522 करोड़ का। मीन्स कंपनी प्रॉफिटेबल है। आंध्रा पेपर लिमिटेड में कंपनी 72% का शेयर होल्ड करती है। उसके बाद कंपनी अपने बिजनेस को डाइवर्सिफाई कर रही है एंड ऑप्टिकल फाइबर केबल की मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, जिसका सबसे ज़्यादा यूटिलाइजेशन टेलीकॉम इंडस्ट्री में होता है। कंपनी की मार्केट कैप 4102 करोड़ है, मींस कंपनी एक स्मॉल कैप है। स्टॉक का पी 4.05 है एंड इंडस्ट्री पीई 18.6 है। इंडस्ट्री पीई के कंपैरिजन में स्टॉक पीई हाईली अंडरवैल्यूड है। Return on capital employed and return on equity दोनों ही अमेजिंग है। कंपनी की डेट टू इक्विटी 0.09 है, मींस कंपनी एक डेट फ्री कंपनी है। उसके बाद quick ratio, current ratio and return on assets सब अच्छे हैं। Operating profit margin company maintain कर रही है 34.7% का, जो कि अमेजिंग है। कंपनी के चार्ट को देखें तो लास्ट के एक साल से कंसोलिडेशन में है, तो यहाँ क्या हो रहा है कि एक पैटर्न भी बन रहा है। तो ये बन सकता है यहाँ पर एक लेफ्ट शोल्डर के बाद ये एक हेड बन रहा है एंड नेक्स्ट कंपनी यहाँ से एक और शोल्डर बनाकर ऊपर भी निकल सकती है। तो ऐसे में जो टारगेट निकलते हैं उसके लिए हमें क्या करना होता है कि इस डेप्थ को मेजर करना है। हमने इस डेप्थ को मेजर कर लिया एंड then इसको क्या करना होता है कि ब्रेकआउट लेवल पे रखा जाता है। तो हम इसको उठाकर ब्रेकआउट के लेवल्स पर रख लेते हैं। टेक्निकल टारगेट को निकालने के लिए हम इसके प्रेजेंट लेवल से टारगेट को मेजर करेंगे एंड वो निकल कर आता है 36.42%। ये कुछ इमीडिएट टारगेट्स हैं जो कि ब्रेकआउट के बाद मिल सकते हैं। तो एजुकेशनल पर्पस के लिए बताना चाहता हूं कि इस तरह की कंपनीज को आप कंसोलिडेशन में कुछ क्वांटिटीज ऐड कर सकते हैं एंड लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी एडहेसिव सेगमेंट से है एंड कंपनी का नाम है Jyoti resins and adhesive limited. Chart पर देखें तो कंपनी के स्टॉक प्राइस में एक बड़ा अपरन देखने को मिला था एंड लास्ट के एक साल से कंपनी कंसोलिडेशन में है एंड उसका मेजर रीजन है शार्प अपरन के बाद प्रॉफिट बुकिंग। उसके बाद कंपनी के अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट्स देखें तो इस क्वार्टर में कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पर वीक देखने को मिले हैं एंड इसका रीजन ये है कि जिन ज्योग्राफीज में ये कंपनी ऑपरेट करती है वहां excess rainfall and unseasonal cyclone रहे थे, लेकिन कंपनी ने अपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को हाईएस्ट एवर पर मेंटेन कर दिया है। यही कारण है कि कम रेवेन्यू जनरेट करने के बाद भी company highest ever net profits post कर पाई है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट रीजन आता है कि इस कंपनी को हमें क्यों कंसीडर करना चाहिए। कंपनी की जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है वो गुजरात के अहमदाबाद में है एंड प्रेजेंटली कंपनी 16 स्टेट्स में ही ऑपरेट करती है। इवन कि दिल्ली एंड उत्तर प्रदेश में भी कंपनी ने रिसेंट में ही फोरे किया है एंड कंपनी के पास वास्ट ज्योग्राफी है ऑपरेशंस करने के लिए। दूसरा रीजन यह है कि company one of the highest gross margin, EBITDA and profit before tax margin maintain करती है इंडस्ट्री में। कंपनी का ग्रॉस मार्जिन है 62.5%, एबिटा है कंपनी का 33.9% एंड प्रॉफिट बिफोर टैक्स है 25.7%।
फ्रेंड्स, कंपनी ने अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी को भी डबल कर दिया है। पहले जो प्रोडक्शन कैपेसिटी थी वो थी 1000 टन पर मंथ एंड अब हो गई है 2000 टन पर मंथ। कंपनी की मार्केट कैप 1748 करोड़ की है, मींस कंपनी एक स्मॉल कैप है। स्टॉक का पी 32.9 है एंड इंडस्ट्री पी 30 है। क्योंकि कंपनी एक हाई ग्रोथ कंपनी है इसलिए 32.9 का पी हाई नहीं माना जाएगा। रिटर्न ऑन कैपिटल इंप्लॉयड है कंपनी की 72.9%, रिटर्न ऑन इक्विटी है 55.1%। कंपनी बिल्कुल डेट फ्री है। Quick ratio, current ratio and return on asset सब अच्छे हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी कंपनी 27.3% का मेंटेन कर रही है, लेकिन अगर हम इस क्वार्टर में देखें तो कंपनी ने 34% के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जनरेट किए हैं जो कि हाईएस्ट एवर हैं। उसके बाद अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को देखें तो यहाँ हमें दिखेगा कि कंपनी ने अच्छी तो यहाँ हमें देख सकते हैं कि कंपनी अच्छी रेवेन्यू जनरेट कर रही है। सिर्फ ट्रेलिंग 12 मंथ्स में कंपनी की रेवेन्यू थोड़ी सी कम हुई है एंड उसका रीज़न एक ये भी है कि इस क्वार्टर में भी कंपनी की रेवेन्यू थोड़ी वीक रही थी ड्यू टू जिन एरियाज़ में कंपनी ये ड्यू टू जिन एरियाज़ में ये कंपनी ऑपरेट करती है वहाँ पर एक्सेस रेनफॉल रहा एंड अनसीजनल साइक्लोन रहे। वही कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ भी काफ़ी अमेजिंग है एंड यही कारण है कि कंपनी ने लास्ट के 10 सालों में अपने इन्वेस्टर्स को 85% के सीएजीआर से रिटर्न बनाकर दिए हैं। वही अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो प्रमोटर्स के पास 50.82% है, प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। एफआईएस के पास 0.33% है, पब्लिक के पास 48.84% है, जिसमें से अप्रॉक्सीमेट 20% कंपनी इन्वेस्टर्स एंड इंस्टीट्यूशंस के पास है। फ्रेंड्स, कंपनी हाई ग्रोथ है एंड प्रेजेंटली कंसोलिडेशन में भी है। तो एजुकेशनल पर्पस के लिए मैं बताना चाहता हूं कि इस कंसोलिडेशन में आप कुछ क्वांटिटीज अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। Next company casino and online gaming industry में ऑपरेट करती है। कंपनी की 80% रेवेन्यू कैसीनो सेगमेंट से आती है एंड 20% रेवेन्यू गेमिंग सेगमेंट से। कंपनी का नाम डेल्टा कॉर्प है। क्वेश्चन आता है कि वाई डेल्टा कॉर्प? पहला रीजन यह है कि कंपनी लीडिंग प्लेयर है कैसीनो बिजनेस में। फ्रेंड्स, जैसे जैसे किसी कंट्री में पर कैपिटा इनकम बढ़ता है तो इस तरह के बिजनेस वहाँ काफ़ी फास्ट पेस पर ग्रो करते हैं। कंपनी के पास टोटल 7 कैसीनोज हैं, जिसमें से लैंड बेस्ड, सी बेस्ड दोनों तरह के कैसीनोज आते हैं। कंपनी का एक कैसीनो काठमांडू नेपाल में भी है। ऑनलाइन गेमिंग से कंपनी 20% रेवेन्यू जनरेट करती है। गेमिंग सेगमेंट में कंपनी के पास अड्डा fifty two dot com, Adda fifty two rummy dot com, Adda dot games जैसे प्लेटफॉर्म्स हैं एंड कंपनी अपने गेमिंग बिजनेस को डीमर्ज भी कर सकती है। गेमिंग बिजनेस इंडिया में काफ़ी हाई ग्रोथ बिजनेस है एंड ये प्रेजेंटली 25% के ज़्यादा के सीएजीआर से ग्रो कर रहा है। कंपनी की मार्केट कैप 4798 करोड़ है, मींस कंपनी एक स्मॉल कैप है। स्टॉक का पी 17.6 है एंड इंडस्ट्री का पीई भी 17.6 ही है। क्योंकि कंपनी एक हाई ग्रोथ कंपनी है तो इसलिए इस तरह की कंपनी के लिए 17.6 का पीई काफ़ी अंडर वैल्यूड माना जाएगा। Return on capital employed, return on equity दोनों ही ठीक ठाक हैं। कंपनी डेट फ्री है। उसके बाद कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 34.4 परसेंट का मेंटेन कर रही है। Quick ratio, current ratio and return on asset सब कुछ ही अच्छे हैं। होल्डिंग पैटर्न को देखें तो प्रमोटर्स के पास 33.28% है, एफआईएस के पास 6.68% है, डीआईएस ने अपनी होल्डिंग को काफ़ी अग्रेसिवली बढ़ाया है एंड 18.04% हो गया है। पब्लिक के पास जो कभी 50.13% की होल्डिंग हुआ करती थी वो कम होकर 42.01% हो गई है, जो कि एक काफ़ी अच्छा साइन है। फ्रेंड्स, 260 के लेवल से कंपनी के स्टॉक प्राइस में एक शार्प फॉल देखने को मिला था, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने गेमिंग बिजनेस में जीएसटी बढ़ाकर 28% कर दी थी। लेकिन मेरा मानना है कि इस तरह के बिजनेसेस जैसे कि अल्कोहल, सिगरेट्स एंड कैसिनोस, इन पे जीएसटी हाइक का कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता है, क्योंकि आपने भी अपनी लाइफ में ऐसा कोई फ्रेंड नहीं देखा होगा जिसने इन सारी चीज़ों को सिर्फ इसलिए छोड़ा हो क्योंकि उसके प्राइजेस बढ़ गए हों। फ्रेंड्स, कंपनी के सेल्स लगातार बढ़ रहे हैं, नेट प्रॉफिट्स लगातार बढ़ रहे हैं। जिस इंडस्ट्री में कंपनी ऑपरेट करती है वो इंडिया में काफ़ी हाई ग्रोइंग इंडस्ट्री है, लेकिन कंपनी का स्टॉक प्राइस अभी काफ़ी बेरिश टेरिटरी में है। तो इस तरह की स्टॉक प्राइस में वीकनेस का फायदा उठाकर आप कुछ क्वांटिटीज अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं एंड लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी एक केमिकल कंपनी है जो कि ग्रीन केमिस्ट्री पर बेस्ड है। Due to increasing environmental concerns future में ज़्यादा से ज़्यादा केमिकल कंपनीज अपने प्रोडक्ट्स को ग्रीन केमिकल्स पर फोकस्ड करने वाली हैं। ग्रीन केमिस्ट्री बेस्ड कंपनीज को एमिशन नॉर्म्स का भी कोई रिस्क नहीं होता। तो कंपनी का है clean science and technology. Next question आता है कि why to consider clean science and technology. Friends, company जो भी प्रोडक्ट्स बनाती है वो वर्ल्ड एंड इंडिया में या तो नंबर वन पोजीशन होल्ड करते हैं या तो नंबर टू पोजीशन होल्ड करते हैं। फ्रेंड्स, कंपनी एक अपनी नई सब्सिडरी सेटअप कर रही है जिसका नाम है क्लीन फिनो केमिकल्स लिमिटेड, जिसका कंस्ट्रक्शन वर्क अंडर प्रोग्रेस है एंड इसके लिए कंपनी ने 85 करोड़ का कैपेक्स भी किया है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट रीजन ये है कि ये केमिकल सेक्टर की इकलौती ऐसी कंपनी है जो इतने ज़्यादा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन मेंटेन कर रही है, दैट इज 43.5%। उसके बाद कंपनी का return on capital employed, return on equity सब कुछ अमेजिंग है। एंड उसके बाद कंपनी की डेट टू इक्विटी 0.0 है, means company almost debt free है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि स्टॉक का पीई 50.9 है एंड इंडस्ट्री का पीई 30 है। क्योंकि कंपनी एक हाई ग्रोथ कंपनी है तो इस तरह का पीई ऐसी कंपनीज को मिलता ही है। कंपनी का स्टॉक प्राइस 2700 के अराउंड हाई लगाने के बाद प्रेजेंटली 1400 के अराउंड ट्रेड कर रहा है। इस तरह की हाई ग्रोथ कंपनीज में इस तरह की वीकनेस में ही एक्युमुलेशन किया जा सकता है। तो एजुकेशनल पर्पस के लिए मैं बताना चाहता हूं कि जबकि स्टॉक तो बेरिश टेरिटरी में है, आप स्लोली स्लोली कुछ क्वांटिटीज को ऐड कर सकते हैं एंड लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट कंपनी कोई अंडर वैल्यूड कंपनी नहीं है, बस कंपनी का फाइनेंशियल सर्विसेज का बिजनेस डीमर्ज हुआ है। कंपनी का नाम है Jio financial services. Company retail lending, asset management, insurance broking and digital payment जैसे सेगमेंट में ऑपरेट करेगी। जो रिटेल बिजनेस है इससे कंपनी को मैसिव ग्रोथ देखने को मिल सकती है, कस्टमर्स को इजी ईएमआई जैसे ऑप्शंस प्रोवाइड करके एंड स्टोर ओनर्स को स्मॉल लोन्स प्रोवाइड करके। स्टॉक प्राइस में लगातार लोअर सर्किट लगने के बाद फ्राइडे को लोअर सर्किट ओपन हुआ है। तो एजुकेशनल पर्पस के लिए मैं बताना चाहता हूं कि फ्यूचर में इस तरह की कंपनीज में मैसिव ग्रोथ हो सकती है, तो छोटी क्वांटिटीज में इस तरह की कंपनी को कंसीडर किया जा सकता है। लेकिन हमें यह भी ध्यान रखना है कि क्वांटिटीज उतनी होनी चाहिए सो that अगर फर्दर लोअर सर्किट लगता है तो हम परेशान ना हो जाएं। तो फ्रेंड्स ये थी आज की नाइन कंपनीज। उसके बाद अगर आप चाहते हैं तो बैंकिंग सेक्टर से आप SBI bank and Kotak Mahindra bank को भी कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि जिस रेशो में इनके रेवेन्यूज एंड नेट प्रॉफिट्स बढ़े हैं वो ग्रोथ अभी स्टॉक प्राइस में देखने को नहीं मिली है। फ्रेंड्स वीडियो को आपने अगर यहां तक देख लिया है तो मेरी मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम विजिट किया है या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Take care.